नमस्कार। भैया, इंडियन पोलिटी इतना सिंपल तरीके से आप इतने अच्छे नोट्स के माध्यम से पढ़ रहे हैं तो पूरा कोर्स जरूर पढ़िएगा, मजा आपको आने वाला है।
जी सर।
ये बता दीजिए कौन सा लेक्चर है?
दसवां।
लेक्चर नंबर टेंथ है ये, और आज के इस वीडियो में 1909 का भारत परिषद अधिनियम आप पढ़ने वाले हैं।
Yes sir.
इसे मार्ले मिंटो सुधार भी कहते हैं, मार्ले मिंटो रिफॉर्म भी कहते हैं। मैं आपको बताऊंगा क्यों। अब अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारे ऊपर किसका शासन था? ब्रिटिश पार्लियामेंट का।
Yes sir.
तो अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम आपने पढ़ लिया, उसके बाद अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ बानवे और उन्नीस सौ नौ, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि इन तीनों में देखने को मिलता है कि हमारे इंडियन को हमारी सरकार में, ब्रिटिश सरकार में जोड़ा गया, प्रतिनिधित्व दिया गया, ताकि आगे कोई दंगे फसाद ना हो जाए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की तरह।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
हमारे इंडियन को मौका मिला।
Yes.
तो अठारह सौ इकसठ में तीन लोगों को मिला, अठारह सौ बानवे में और लोगों को मिला।
Yes sir.
अब यहाँ पर और बड़े पैमाने पर बढ़ाई जाएगी।
Yes sir.
अब इस अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार कहते हैं। लॉर्ड मार्ले उस समय भारत सच-, राज्य सचिव थे, जो इंग्लैंड में रहते थे, बताया था मैंने।
Yes sir.
ब्रिटेन के जो कैबिनेट मिनिस्टर हुआ करते थे उनमें से ये एक थे भारत राज्य सचिव। ये भारत से रिलेटेड मामलों की देखरेख करते थे, भारत का शासन कैसे चल रहा है उसको वो नियंत्रित करते थे।
Yes.
तो ब्रिटिश पार्लियामेंट की तरफ से हमारे ऊपर कंट्रोल किसका था? भारत सचिव का। लॉर्ड मार्ले उस समय थे, और लॉर्ड मिंटो उस समय भारत के वायसराय थे।
Yes sir.
Viceroy of India Lord Minto थे।
Yes sir.
अब इन दोनों ने मिलकर, इन दोनों ने मिलकर कुछ बातें प्रस्तुत की, कुछ जो है एक हमारे आगे का कानून कैसा होना चाहिए उससे रिलेटेड दोनों ने मिलकर कुछ सुधार प्रस्तुत किए।
Hmm. Yes.
इन सुधारों को ब्रिटिश पार्लियामेंट में रखा गया और ये कानून बनाया गया, और वो कानून उन्नीस सौ नौ का भारत परिषद अधिनियम कहते हैं।
Yes sir.
इन सुधारों को बिल बनाकर, इन सुधारों को बिल बनाकर मतलब विधायक ब-, विधेयक बनाकर प्रस्तुत किया गया ब्रिटिश पार्लियामेंट में।
बिल बनाकर।
प्रस्तुत किसने किया? इंडियन काउंसिल ने। इसलिए इस एक्ट का नाम भारत परिषद है। जो भारत परिषद पंद्रह लोगों की टीम थी भारत सचिव की, याद है कि नहीं?
Yes sir.
अरे भारत राज्य सचिव है, इनकी हेल्प के लिए पंद्रह लोगों की टीम बनाई गई थी, जिसे इंडिया काउंसिल कहते थे या हिंदी में भारत परिषद कहते थे।
Yes sir. Hmm. Yes sir.
उन्होंने इस बिल को प्रस्तुत किया था, कानून बन गया, तो इस कारण से ये भारत परिषद अधिनियम कहलाया।
Yes sir.
इसकी क्या खासियत है ये देखते हैं। अभी तक आपने क्या देखा भैया? एक वायसराय थे, वायसराय की एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी, छह सदस्य उसमें हुआ करते थे पिछले वाले वीडियो में, और विधान परिषद होते थे, एक विधान परिषद थी।
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
विधान परिषद में कार्यकारी परिषद भी और अतिरिक्त सदस्य होते थे।
Yes sir.
लेकिन इन अतिरिक्त सदस्यों की, एडिशनल मेंबर की जो संख्या थी कितनी थी?
सोलह।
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 इससे पहले 16 थी, साठ तो अभी की गई ना, इससे पहले कितनी थी?
Yes sir. Yes sir. सोलह।
16 थी। तो 1909 के एक्ट में क्या कर दिया गया?
साठ।
बड़े पैमाने पर बढ़ाई गई, तो 60 कर दी गई, जिसमें जो ऑफिशियल थे, सरकारी थे, वो 28 कर दिए गए, जो नॉन ऑफिशियल थे, गैर सरकारी थे, 32 कर दिए गए।
Yes sir. Yes sir.
इससे पहले 16 थी, तो उसमें से 6 जो थे वो सरकारी हुआ करते थे और बाकी
Yes sir. हाँ।
आठ सर आठ सर
10 नॉन ऑफिशियल। अर्ध सरकारी क्या होता भैया?
गैर सरकारी।
गैर सरकारी।
गैर सरकारी।
ध्यान नहीं है तुम्हारा?
नहीं ध्यान है सर। गैर सरकारी।
चलो ठीक है, तो अभी समझ में आया।
Yes sir.
अतिरिक्त सदस्य 60 है, 28 ऑफिशियल, 32 नॉन ऑफिशियल।
Yes sir.
जी सर।
ठीक है, अब जो नॉन ऑफिशियल थे 32, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनमें ज़्यादातर हमारे इंडियन ही होंगे।
Yes sir.
हालाँकि नॉन ऑफिशियल ऑफिशियल में भी कुछ इंडियन थे जो अधिकारी थे, लेकिन कुछ ही मात्रा में। अब नॉन ऑफिशियल जो गैर सरकारी थे, इनकी टोटल संख्या कितनी थी? 32।
Yes sir.
अब 32 में कैसे कैसे कौन चुनेगा वो मैं आपको बताता हूँ। 32 का बंटवारा, 5 तो नॉमिनेट कर दिए जाएँगे वायसराय के द्वारा, और यहाँ पर 12 जो सदस्य हैं इलेक्ट किए जाएँगे।
Yes sir.
ध्यान से, चुनाव उनका होगा, निर्वाचित किए जाएँगे। कहाँ से? Provincial assembly of Bengal, Bombay, Madras, North West Front province इत्यादि।
Yes sir.
मतलब जो भी प्रोविंशियल असेंबली थी, प्रांतीय जो विधानसभा थी, विधान परिषद थी, उनके द्वारा 12 लोग इलेक्ट किए जाएँगे।
Yes sir.
अब दो लोग, दो लोग elected by chamber of commerce in Calcutta and Bombay.
Yes sir.
मतलब कलकत्ता और बॉम्बे की जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, इससे पहले केवल कलकत्ता के जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, मतलब व्यापारियों का एक संगठन है, वो चुनता था, लेकिन अब दो सीटें यहाँ हैं, तो एक बम्बई की है एक कलकत्ता की है।
जी
Yes sir.
और 13 लोगों का एक सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम है। पाँच लोगों को, पाँच लोग इसमें से मुस्लिम हैं, छह जमींदार हैं और दो व्यापारी हैं।
व्यापारी।
लेकिन ये याद रखने वाली बात है, जो पाँच लोग हैं ना, इनका जो सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम है वो कम्युनल सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम है। मतलब सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली के तहत इन पाँच लोगों को यहाँ चुना गया। सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का मतलब यह है कि पाँच मुसलमानों के लिए, जैसे मुसलमानों के लिए पहली बार 1909 में सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम लाया गया मुसलमानों के लिए। मतलब मुस्लिम कोई जो बाहुल्य क्षेत्र है,
Yes sir.
जी सर।
मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र, वहाँ पे कैंडिडेट मुस्लिम ही खड़ा होगा और वोट भी वहाँ के मुस्लिम लोग ही करेंगे, बाकी और लोग नहीं करेंगे।
Yes sir. Yes
ये है कम्युनल सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम मुसलमानों के लिए पहली बार 1909 के एक्ट में कर दिया गया।
जी
तो इसीलिए ये जाना जाता है, ये एक्ट जो ज़्यादातर जाना जाता है इसीलिए जाना जाता है। तो दूसरा पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है, पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम की शुरुआत की गई।
मतलब आरक्षण तो दिया गया मुसलमानों को, लेकिन कम्युनल आरक्षण दे दिया गया एक तरीके से। देख, सोच के देखिए, अब इलेक्शन यहाँ हो रहा है, यहाँ मान लीजिए इस क्षेत्र में इलेक्शन हो रहा है, चुनाव में आप सोच के देखिए मुस्लिम ही खड़ा होगा और यहाँ की जो मुस्लिम जनता है वही उसको वोट करेगी,
जी सर।
Yes sir.
जी सर।
बाकी जो जनता है हिंदू सिख ईसाई वो वोट नहीं करेंगे।
Yes sir.
तो ये है सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम। तो पहली बार सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम की शुरुआत कहाँ हुई है?
Yes sir. उन्नीस सौ नौ।
1909 के एक्ट में, ठीक है।
Yes sir.
और इसके अलावा आपने वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल बताया था, उसमें टोटल सदस्य कितने थे? छः।
Yes sir.
छः। तो यहाँ भी सदस्य संख्या छः ही है कार्यकारी परिषद में, लेकिन अभी तक कोई भी उंडी उसमें इंडियन होता था क्या?
नहीं सर।
नहीं होता था। लेकिन 1909 के एक्ट में पहली बार एक इंडियन को मौका मिला। ये कौन था? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा।
Satyendra Prasad Sinha.
सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा पहले भारतीय थे जिनको वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल का सदस्य बनाया गया। ये विधि सदस्य के रूप में शामिल हुए, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि भारत में जो जो वायसराय की कार्यकारी परिषद है उनको विभाग भी दिए गए थे।
Yes sir.
विभागीय प्रणाली की शुरुआत हो चुकी है। आपको कमेंट करके बताना है, मैंने बताया पिछले कुछ वीडियो में बताया हुआ है कि जो विभागीय प्रणाली है वो शुरू की गई थी किस एक्ट के द्वारा, ये आप सभी को कमेंट करके बताना है, ठीक है। कैबिनेट जो सिस्टम है वो कब किस एक्ट के द्वारा शुरू किया गया है, नहीं आ रहा ना तो पिछले वाले सारे वीडियो रिपीट कर लीजिए, तो मतलब आप कमजोर हैं। इसके अलावा जो विधान परिषद के जो सदस्य हैं, अतिरिक्त सदस्य हैं, क्या इनको पहले बजट पर बहस करने का अधिकार था?
Yes sir. हाँ। नहीं सर।
नहीं सर।
अरे था,
सर तो था सर मतलब मत नहीं दे सकते थे sir.
पहले
मत नहीं दे सकते थे।
Yes sir.
वैसा ही सिस्टम यहाँ भी बना रहा।
Yes sir.
अभी भी बजट पर बहस करने का अधिकार है, लेकिन अभी भी वोट देने का अधिकार
नहीं।
नहीं।
नहीं है।
Yes sir.
केवल किस टॉपिक पर? बजट पे की बात मैं कर रहा हूँ,
Yes sir.
जी सर।
बजट की बात कर रहा हूँ। लेकिन जो सार्वजनिक हित के मामले हैं, ऐसे मामले जो जनता के हित की बात हो रही है, समाज के हित की बात हो रही है, वैसा प्रस्ताव भी विधान परिषद में अब लाने का अधिकार मिल गया इन अतिरिक्त सदस्यों को।
Yes sir. Yes sir.
विधान परिषद में दो टाइप के सदस्य हैं, एक एडिशनल मेंबर है और एक कार्यकारी जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल के सदस्य हैं, वो तो पदेन सदस्य होते ही होते हैं।
Yes sir.
अब जो अतिरिक्त सदस्य हैं उनको अब कोई भी सार्वजनिक हित के लिए मामला, कोई विषय है वो प्रस्ताव भी पेश किया जाने का अधिकार मिल गया।
Yes sir.
बोला जाने लगे कि भैया जैसे मैं अतिरिक्त सदस्य हूँ लेजिस्लेटिव काउंसिल का, मैं एक प्रस्ताव रख सकता हूँ कि मेरे इस फलाना गांव के अंदर स्कूल की, इस हॉस्टल की, इस अस्पताल की ज़रूरत है, इसको खुलवाइए, ये रख सकते थे, ठीक है।
Yes sir.
अब इन विषयों पर जब चर्चा हो गई, जब वोटिंग की बारी आई तो अब वोट में भी हिस्सा लेने का अधिकार है, मत करने का भी अधिकार है, लेकिन किन विषयों पर?
Hmm. Yes sir.
सार्वजनिक हित वाले मामले, बजट पर नहीं।
Yes sir. Yes
बजट की बात हो रही तो उसमें हम बहस में शामिल हो सकते हैं, लेकिन मत नहीं दे सकते हैं।
मत नहीं दे सकते। यस यस
बाकी अन्य मामलों में हम प्रस्ताव रख सकते हैं सार्वजनिक हित में और मत भी दे सकते हैं।
मत भी दे सकते
ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट करने वाली बात है।
जी यस सर
ये तो है आपका 1800 सॉरी 1909 का एक्ट।
नो का
1909 का एक्ट जो है सबसे ज़्यादा जाना जाता है ये मुस्लिम समुदाय के लिए जो पृथक निर्वाचक मंडल सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम की शुरुआत की गई थी।
जी सर। Yes sir
यहाँ पर पाँच सीटें देख रहे हैं, पाँच सीटें कहाँ पे? केंद्रीय विधान परिषद में पाँच सीटें आरक्षित की गई है मुसलमानों के लिए, लेकिन सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम के द्वारा, मतलब केवल जमी केवल मुस्लिम लोग ही
yes sir वोट दे सकते हैं और वही वोट देंगे।
वोट, वही कैंडिडेट खड़े होंगे, वही वोट कर सकते हैं।
Yes
और छह लोग जो थे, छह जमींदार, इनको आरक्षण है और दो व्यापारी के आरक्षण है।
yes sir
ठीक है, समझ में आ गया?
yes sir
कोई डाउट नहीं रह गया? सारा कुछ क्लियर हो गया 1909 में?
yes sir
कुछ डाउट है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। इसके बाद वाला वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 1919 का एक्ट, भारत शासन अधिनियम, बहुत डिटेल में आपको बताऊंगा।
yes sir
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, जिसे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहते हैं।
yes.
हम आपसे मिलेंगे अगले एपिसोड में, लेकिन इसके जो।